नमस्ते, आदाब, मेरे रना मौसन आलम भट है, इस वीडियो के जरीए मैं आपके सामने National Population Register यानि कि NPR मैं जो मुश्किल है वो सामने रखना चाहूँगा मैं ये कहूँगा और ये आर्ग्यो करूँगा कि National Population Register के जरीए जो NRIC यानि कि National Register of Indian Citizens तयार की जाएगी वो ना सिर्फ खतरनाक है, पर आसाम के NRC से भी ज़्यादा खतरनाक वाज़ हो सकती है इसे समझने के लिए पहले हम ये समझें कि आसाम में NRC कैसे तयार किया गया था 2013 से लेकर 15 तक और उसके बाद भारत के सुप्रीम कोर्ट ने कई आदेशों के तहत आसाम में NRC को अपडेट करने का डिरेक्शन दिया था और ये करने के लिए एक बड़ी खास तोर की एक प्रक्रिया बनाई गई इस प्रक्रिया के तहट NRC कोडिनेटर जो एक सरकारी मुलाजिम है और उनके साथ उनके काफी और सबॉर्डिनेट ओफिशल्स वो एक और्गनाईजेशन ने जितने भी निवासी हैं आसाम प्रदेश के उन सबसे उनके नागरिता का सबूत मागा एक सूची बनाई गई उन सारे दस्तावेजों की जो सारे आसामे रहने वाले लोगों को NRC कोडिनेट को देनी थी ये सूची सुप्रीम कोट और NRC कोडिनेटर ने मिलके बनाए सुप्रीम कोट की देखरेक के अंदर बनाए गई सुप्रीम कोट इसको सुपरवाइज कर रहा था और उसके बाद जितने भी निवासी हैं उन्होंने ये डॉक्यमेंट सब्मिट की और NRC कोडिनेटर ने उनकी स्टाडी की, उनकी तहकीक की, वेरिफिकेशन की और उसके बाद ये तहकिया कि कौन भारत का नागरिक है आसामे रहने वाला और कौन नहीं है अब इस प्रक्रिया के खिलाफ कई लोगों ने कम्प्लेंट्स की हैं, पबलिक के सामने बाद भी रखी है खासकर लोगों ने ये कहा है कि कुछ वर्ग हैं समाज के जिनके खिलाफ शायद ये प्रक्रिया जादा इस्तिमाल की गई हो या थोड़ी डिस्क्रिमिनेशन हो बेदभाव हो ये सारी परेशानिया हुई हो या ना हो वो एक अलग सवाल है पर ये बात तो साफ है कि NRC आसाम के तहट जितने भी नागरिक या जितने भी निवासी आसाम प्रदेश के थे उन सब के उपर समान्य स्टैंडर्ड समान्य स्टैंडर्ड उफ एविडेंस लगाया गया हाँ कुछ लोगों को special treatment की गई पर by and large broadly ये common standard लगाया गया सारे निवासियों पर और क्यूंकि ये सुप्रीम कोट के देखरेक के अंदर था तो comparatively ये थोड़ा transparent process भी रहा हाँ इसके बाद 2 million ने उनिस लाग के आसपास लोग इस NRC के बाहर हो गए हैं और उनके पास अब हक है कि वो tribunals में appeal करें वो process अभी शुरूर नहीं हुई है अब हम NPR पे आते हैं पहली चीज़ तो हम ये साफ करने कि NPR census बिल्कुल ही नहीं है census आता है census act के दाएरे में तो जितने भी census के जो अधिकारी हैं वो census act के अंदर data collect करते हैं ये data confidential रहता है गुप्त रहता है पर ये data का इस्तमाल सरकार बिल्कुल कर सकती है social planning में करती है budgetary allocation में करती है खर्चे में करती है NPR का इससे कुछ लेना देना नहीं है हाँ NPR census authority जरूर करते हैं पर वो census act के तहत नहीं करते हैं वो भारत के नागरिता कानून के तहत करते हैं भारत में नागरिता कानून से citizenship act के भीतर आता है और 2003 में एक अलग section section 14a डाला गया था इस section के तहत भारत सरकार को यह आजादी दी गई थी कि वो national register of Indian citizens बनाएं मतलब एक ऐसी सूची बनाएं जिसमें भारत के सारे नागरिकों का नाम हो और अगर वो चाहे तो उनके लिए वो identity cards भी बनाएं पर इसके आगे act के अंदर और कोई चीज नहीं लिखी गई यह नहीं बताया गया कि वो NRC कैसे बनाई जाएगी यह चीज तै की गई 2003 के citizenship rules के तहत यहाद रखेगा कि rules Parliament नहीं बनाते है rules सरकार बनाती है executive बनाती है act Parliament बनाता है तो Parliament ने सरकार को यह बताया कि आप चाहें तो आप national register of Indian citizens बना सकते हैं सरकार ने फिर वो rules बनाए खुद जिसमें उस NRC को बनाने का एक रास्ता दिया गया वो रास्ता क्या है उस रास्ते का पहला कदम है national population register इस national population register में हिंदुस्तान में जितने भी रहने वाले लोग हैं निवासी हैं उनकी सूची बनाई जाएगी और ये काम दिया गया census अधिकारियों को citizenship rules के अंदर census अधिकारी जाएंगे वो एक सूची बनाएंगे आप से आपका नाम मांगेंगे अब NPR manual भी आ गया है जिसमें सारे instructions है census अधिकारियों को कि वो किस किसम की जानकारी इखटा करेंगे और इस manual के अंदर बिलकुल साफ हो जाता है कि ये citizenship के relation में चानकारी खटी की जा रही है ना सिरफ आपका नाम आपका date of birth, place of birth पर आपके माबाप का जो date of birth और place of birth है वो भी जमा किया गया है इसका social planning, census और से कुछ लेना देना है नहीं कि उससे क्या फरक पड़ता है कि आपके माता पिता कहां पैदा हुए है ये देखने के लिए कि भारत सरकार को कितना पैसा किस उदेश के लिए खर्च करना चाहिए अच्छा पहली चीज़ तो ये हो गई पहला कतम अब दूसरा कतम क्या है इन रूल्स केते हैं दूसरा कतम है कि जो भारत सरकार के छोटे मुलाजिम है लोकल लेवल पे वो ये तै करेंगे कि क्या इस list के अंदर NPR के अंदर कोई doubtful citizen है कि नहीं doubtful यानि कि संदिग्द citizen है कि नहीं तो ये अधिकारी ये तै करेगा कि क्या उसको शक है आपकी नागरिकता पे और अगर है तो उसके पास ये अधिकार है कि वो आपको बोले कि आप दस्तावेज उसको दें और ये सिद्ध करें कि आप नागरिक है इन कानूनों में इन पावर के खिलाफ कोई protection नहीं है चलिए ये हो गया दूसरा कदम तीसरा कदम क्या है एक बार जब ये local अधिकारी ये draft N.R.I.C. तैयार कर देगा उसके बाद ये चंता के सामने public के सामने ये list पेश की जाएगी और public objections उठाये जा सकते हैं मतलब कोई भी इनसान public से ये कह सक मुझे लगता है कि इस सूची के अंदर ये जो नाम है ये इंसान यह इस परिवार का जो नाम है ये घलत है क्योंकि मीरी नजर में ये नागरिक है नहीं कौन public objection उठा सकता है किस बुनियात पे उठा सकता है और भारत सरकार के जो मुलाजिम हैं वो किस बुनियात पे ये ट उनके लिए भी कोई guideline नहीं है पर public objections invite करने से किसी भी इनसान के खिलाफ targeting हो सकती है। उसकी तरफ ये निर्देशित किया जा सकता है कि उसको परेशान किया जाए, victimize किया जाए। और कानून के अंदर इनमेंसे किसी चीज़ के लिए भी protection नहीं है। अब हमें ब्रकुल साफ नजर आना चाहिए कि आसाम के NRC और NPR से जो NRC निकलता है उसमें क्या फरक है। NPR से जो NRC निकलता है वो सबक्यों उपर लागून नहीं होता। पर इस कानून के अंदर एक भारत सरकार के मुलाजिम, एक मामूली मुलाजिम को इतनी ताकत दी जाती है कि वो किसी की तरफ भी ये निर्देशित कर सकता है, कि वो दस्तावेस पेश करे, किसी भी नागरिक को वो परेशान कर सकता है। और इस देश में हमें ये सोचने में जादा मुश्किल नहीं होनी चाहिए कि जब भी ऐसी कोई प्रक्रिया बनाए जाएगी, तो देश में जो सबसे कमजोर वर्ग के लोग होंगे, जो अल्प संख्यक होंगे, जो दलित होंगे, उनके खिलाफ ये प्रक्रिया जादा इस् और इतनी जरूरी, इतनी महत्वशील चीज को भारत सरकार के मुलाजमों के उपर छोड़ देना, इससे बड़ी violation of due process कुछ हो नहीं सकती, अगर किसी इनसान की नागरिक्ता के उपर शक है, तो देश की अदालते हैं, court of law है, due process है, और उस process के तहट ये चीज तैकी जा सकती पर NPR से जो NRC निकलता है, वो पूरी की पूरी प्रक्रियार, ये एक जरूरी सवाल, एक foundational सवाल भारत के सरकार के मुलाजमों पे छोड़ देती है, और इन मुलाजमों को पूरी छोड़ दे दी जाती है, कि वो किसी को भी कभी भी पूछ सकते हैं, कि आप अपने नागरिक हैं, या आप एक संदिग नागरिक हैं, ये ताकत भारत सरकार के मुलाजमा को नहीं मिलनी चाहिए, ये एक कानूनी चीज़ है, जो कोट अफ लौ और अदालतों पे छोड़ देनी चाहिए, नमस्ते